हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY channel में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो आज हम लोग जो देखेंगे, आज जो मैं एमसीक्यू लेके आया हूँ वो है आपका बुझवैल से संबंधित। ठीक है, बुझवैल से संबंधित मैंने एमसीक्यू लाया है और साथ ही साथ बुझवैल के साथ साथ मुहावरा को भी मैंने इसमें शामिल किया है। वैसे मुहावरा से संबंधित मैंने और भी एमसीक्यू बना चुके हैं, तो उन सबों को आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके उन सारे वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है वो है बुझवैल और मुहावरा। इस पे मैंने ये कवर किया है कि मुहावरा है उसके अर्थ को बताना है, ठीक है, उसके माने को बताना है। तो ये सारे के सारे परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इससे संबंधित दो चार क्वेश्चन आ ही जाते हैं। वैसे मैंने बहुत सारे एमसीक्यू बनाए हैं इससे रिलेटेड, और ये जो ऐसा नहीं है कि मैंने हर एक क्वेश्चन को रिपीट किया है, बल्कि कुछ नए नए इस पे बुझवैल को मैंने लाया है। और ये ना सिर्फ नागपुरी बुक से लिया है, बल्कि मैंने इसे आपके हिंदी व्याकरण से संबंधित जो भी बुक्स हैं उससे भी मैंने इसे नागपुरी में कन्वर्ट करके आप सबों के लिए प्रस्तुत कर रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए आज के इस सेशन को, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, और क्वेश्चन नंबर 1 है, देवल बुझवैल कर माने बताऊ। मतलब यहाँ एक बुझवैल दिया हुआ है, उसका अर्थ आपको बताना है। ठेप चराई मुंडे मांस, बुझवैल है ठेप चराई मुंडे मांस, तो इसका अर्थ क्या होगा आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए कसैली, ऑप्शन नंबर बी किशमिश, ऑप्शन नंबर सी छोहाड़ा और ऑप्शन नंबर डी भेलवा। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भेलवा। भेलवा क्या होता है? ये भी एक प्रकार का फल होता है, तो वही चीज़ होता है इसका अर्थ ठेप चराई मुंडे मांस। ठीक है, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देवल बुझवैल कर माने बताऊं। वैसे आज का जो मैंने 15 क्वेश्चन लिया है, सारे के सारे मुहावरा या बुझवैल उससे संबंधित है और उसका अर्थ आपको बताना है। ठीक है, तो आज दूसरा क्वेश्चन का जो बुझवैल है, तार गाछे लाल गमछा देख तो बूढ़ा मोर तमाशा। तार गाछे लाल गमछा देख तो बूढ़ा मोर तमाशा, इकर माने हम इनके बताए है। ऑप्शन नंबर ए कुंदरी, ऑप्शन नंबर बी मरचाई, ऑप्शन नंबर सी पुटुस फूल या ऑप्शन नंबर डी जिन्होर। क्या होगा? तार गाछे लाल गमछा देख तो बूढ़ा मोर तमाशा। तो इसका सही आंसर होगा, इसका सही अर्थ होगा ऑप्शन नंबर बी मरचई। मरचई का मतलब मिर्चा, ठीक है। लाल मिर्च जो आप लोग देखते हैं वही चीज़ है, इससे संबंधित है। तार गाछे लाल गमछा, मतलब जो पेड़ होता है, पौधा होता है, उस पर ये लाल गमछा की तरह नज़र आता है। लेकिन देख तो बूढ़ा मोर तमाशा, अगर कोई इसे खा लेता है ऐसे ही तो वो जो जलन होता है उससे, वो जिस तरह से वो जलन के चलते उसे परेशानी होती है, तो वो इसका मतलब यही कह रहा है कि देख तो बूढ़ा मोर तमाशा, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा मरचई। अगला क्वेश्चन, देवल बुझवैल कर माने बताओ। बुझवैल है तार गाछे ऊपर फेन उकर बेटा रतन। तार गाछे यहाँ पे थोड़ा छूट गया है, ठीक है, लास्ट में आपका सेन होगा, ठीक है, आपका यहाँ पे रतन के बाद सेन, तो होगा तार गाछे ऊपर फेन उकर बेटा रतन सेन। क्या होगा इसका सही आंसर, इसका सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए मकई, ऑप्शन नंबर बी मेरा, ऑप्शन नंबर सी भात या ऑप्शन नंबर डी चाउर। तो क्या होगा? तार गाछे ऊपर फेन उकर बेटा रतन सेन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी भात। आप लोग जब भात पकाते हैं, चावल पकाते हैं, तो उसमें जो झाग जो बनता है, तो तार गाछे ऊपर फेन मतलब वो फेन के समान होता है, है ना। तो इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही अर्थ होगा ऑप्शन नंबर सी भात। अगला क्वेश्चन, देवल बुझवैल कर माने बताओ। बुझवैल है दिन रात पानी पियो ना मुदा प्यासे रहो ना। एक मिनट, तो ऑप्शन देखिए, मुहावरा तो बुझवैल जान गए, दिन रात पानी पियो ना मुदा प्यासे रहो ना। ऑप्शन है नदी, पुल, पहाड़ या कोनो नहीं। तो इसका सही अर्थ होगा ऑप्शन नंबर बी पुल, ठीक है। दिन रात पानी पियो ना मतलब वो जो पुल होता है, आप लोग पुल देखते हैं, नदियों पे बनता है, है ना, तालाबों पे बनता है, तो वहाँ पे क्या देखते हैं, वो दिन रात पानी में रहता है, लेकिन वो क्या रहता है, प्यासे रहता है। माने उसको जब भी आप पानी डालिएगा, जब भी वो पानी के पास रहेगा, वो पानी सूखेगा। तो इसलिए ये बोल रहा है कि दिन रात पानी पियो ना मुदा प्यासे रहो ना। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका अर्थ होगा पुल।
अगला क्वेश्चन है, बुझवैल कर माने बताओ। धसल धरे भूत नाचे, इसका अर्थ आपको बताना है। धसल धरे भूत नाचे। ऑप्शन है मुरही, ऑप्शन बी चिवरा, ऑप्शन सी करंज फूल या ऑप्शन नंबर डी लावा। तो धसल धरे भूत नाचे का मतलब होता है ऑप्शन नंबर ए मुरही। ठीक है, मुरही। आप लोग देखे हैं जब ये धान को डालता है किसी तावा में तो वो नाचने लगता है, है ना, मतलब उछलने लगता है। आप लोग पॉपकॉर्न बनाते हैं, पॉपकॉर्न की तरह भी यही चीज़ हो सकता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, देवल बुझवैल कर माने बताओ। लाल गैया छाली खाए पानी देले मोर जाए। लाल गैया छाली खाए पानी देले मोर जाए, तो इसका अर्थ क्या होगा? ऑप्शन है बोरसी, ऑप्शन बी घैंस चूल्हा, ऑप्शन सी आग या ऑप्शन डी बिजली बाती। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आग। आग मतलब आग। ठीक है, तो इसमें क्या रहता है? लाल गैया छाली खाए पानी दे ले मोर जाए, मतलब आग में अगर आप पानी डालते हैं तो वो क्या होता है? वो बुझ जाता है। तो इसलिए इसका मुहावरा बुझवैल का अर्थ होगा आग। अगला है, देवल बुझवैल कर माने बताओ। केकरो घर पोड़े केव गुल करे। केकरो घर पोड़े केव गुल करे। ऑप्शन है घर दूरा, ऑप्शन बी बोरसी, ऑप्शन सी कुकुर, ऑप्शन डी हुक्का। आप लोग सभी को देखे होंगे, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हुक्का। आप अगर हुक्का पिए होंगे या पीते हुए किसी को देखते होंगे तो क्या होता है, वो आवाज़ करता है, है ना। जब आप हुक्का पीते हैं तो वो आवाज़ करता है, तो इसलिए इसका बुझवैल होगा केकरो घर पोड़े केव गुल करे। ठीक है, हुक्का। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 8, देवल मुहावरा कर माने बताओ। अब हम लोग मुहावरा से संबंधित देखेंगे। कपार में गिरगिट नाचे, ठीक है, कपार में गिरगिट नाचे मतलब माथा में गिरगिट का नाचना, क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए कठिन समय आवेग पर अनुमान, कठिन समय आवे कर अनुमान, ऑप्शन नंबर बी किस्मत पर दोष, ऑप्शन नंबर सी भाग्यहीन होवेक या ऑप्शन नंबर डी कोनो नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कपार में गिरगिट नाचे कर मतलब कठिन समय आवे कर अनुमान, है ना। मतलब आपको पहले ही अंदाजा हो जाता है कि आपके जीवन में कुछ परेशानी आने वाली है, आपके जीवन में कुछ कठिनाई भरा जीवन होने वाला है। इसके बारे में अगर आपको अनुमान लग जाता है तो इसका मतलब यही होता है कपार में गिरगिट नाचे। चलिए अगला क्वेश्चन, देवल मुहावरा कर माने बताओ। कट करेजा होवे, कट करेजा होवे का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई कोनो बात के चाकर करेक, ऑप्शन नंबर बी संवेदनहीन होवेक, ऑप्शन नंबर सी पुख्ता काट कर होवेक, ऑप्शन नंबर डी आग में काट कर नाप लेक। तो कट करेजा होवे कर सही माने होवी ऑप्शन नंबर बी संवेदनहीन होवे। ठीक है, संवेदनहीन होना मतलब इमोशनल होना। ठीक है, तो इसका मुहावरा होगा कट करेजा होवे। चलिए अगला क्वेश्चन, देवल मुहावरा कर माने बताओ। इसका भी अर्थ आपको बताना है। काठ मारेक, काठ मारेक का अर्थ क्या होगा? इसका भी अर्थ क्या होगा? कट करेजा होवेक और काठ मारेक दोनों का एक ही अर्थ होगा, संवेदनहीन होना। ठीक है, कट करेजा होवे का भी वही मतलब है और काठ का मारे का भी मतलब वही है कि संवेदनहीन होना, इमोशनल होना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, देवल मुहावरा का अर्थ बताओ। जम जातिक, जम जातिक इसका अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यमराज कर शरण में जायक, ऑप्शन नंबर बी उचित समय में बुद्धि बेड़ायक, ऑप्शन नंबर सी भात भुलायक ने बात भुलायक या ऑप्शन नंबर डी भूत कर परेशानी उठायक। तो इसका सही अर्थ होगा उचित समय में बुद्धि बेड़ायक। मतलब जम जाते का अर्थ क्या हो गया कि जब समय है, जब मुझे बुद्धि की आवश्यकता है, मुझे कुछ जानकारी की आवश्यकता है, किसी मैं परेशानी में पड़ गया हूँ और उस वक्त मुझे अपने दिमाग की आवश्यकता है, दिमाग लगाने की आवश्यकता है और उस वक्त पे हमारा जो दिमाग काम नहीं करता है, कोई बुद्धि सूझता नहीं है, तो इसका मतलब होता है जम जातिक, मतलब उचित समय पे बुद्धि बढ़ाना, मतलब उचित समय पे बुद्धि का ना आना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, ये भी मुहावरा है, इसका अर्थ बताना है। छः पाँच करेक, छः पाँच करेक का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई ठीक से गिनती नहीं कर जाने, ऑप्शन नंबर बी गिन गिन के परेशान होवे, ऑप्शन नंबर सी ऊपर नीचे होवे, या ऑप्शन नंबर डी दुविधा में बाझे, मतलब किसी परेशानी में बच जाना, माने किसी परेशानी में पड़ जाना। छः पाँच करे का अर्थ होगा दुविधा में बाझे, मतलब किसी परेशानी में फंस जाना। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मुहावरा का अर्थ बताइए। 36 कर आंकड़ा होवे, ये एकदम आप लोग छोटका बेरा से सुन रहे होंगे, ठीक है, बचपन से आप लोग सुन रहे होंगे 36 का आंकड़ा, 36 का आंकड़ा। तो ऑप्शन नंबर ए देखिए, गलत बात होवे। ऑप्शन नंबर बी एक दूसर से अनबन रहे, ऑप्शन नंबर सी लाभ कमाएक, या ऑप्शन नंबर डी पालतू बात के जोगाएक। 36 का आंकड़ा आप लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं, इसका सही आंसर होगा एक दूसरे से अनबन रहे, मतलब एक दूसरे से अनबन होना, एक दूसरे से परेशानी होना, एक दूसरे से दुश्मनी निभाना, ठीक है, एक दूसरे का जान का दुश्मन होना, ये सब क्या होता है? 36 का आंकड़ा होना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, देवल मुहावरा कर माने बताओ। एक कर 21 होवे, एक कर 21 होवे, मतलब ऑप्शन नंबर ए मजबूत होवे, ऑप्शन नंबर बी लाभ कमाए, ऑप्शन नंबर सी मुरुख फायदा होवे, ऑप्शन नंबर डी नफा नुकसान कर बात करे। तो एकर सही माने होवी ऑप्शन नंबर ए मजबूत होवे, मतलब एक कर 21 होवे, मतलब हम छुआ बेरा में एगो कहानी सुन होई है नहीं कि एगो लकड़ी रहेला ओके आराम से तोड़ देथु ना, लेकिन अगर 10-15 गो लकड़ी के एक एक गाठी करके बांधे से ओके तोड़े कर प्रयास करबई तो वो नहीं टूटेला। तो यही एकर माने हुई मुहावरा है नहीं, एक कर 21 होवे कर मतलब मजबूत होवे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है के और ये आखिरी है के देवल मुहावरा कर माने बताओ। 9 कर 90 होवे, 9 कर 90 होवे, एकर सही आंसर का हुई? ऑप्शन नंबर ए फालतू कर बकवास करे, ऑप्शन नंबर बी कोनो नफा नहीं होवे, ऑप्शन नंबर सी अनाइत लाभ होवे, या ऑप्शन नंबर डी गिनती कर महत्व बढ़े। तो 9 कर 90 होवे कर माने होवेला ऑप्शन नंबर सी अनाइत लाभ होवे, मतलब बिना मतलब का, बिना रीजन का, बिना कोई कारण का आपको लाभ प्राप्त होना, किसी चीज़ में, चाहे आप कोई खेल में खेल रहे हैं, चाहे आप कोई लॉटरी खेल रहे हैं, जहाँ पे आपको कोई जीतने का कोई मतलब ही नहीं है, आप हार सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको किसी रीजन से आपका लाभ हो जाता है, आपको फ़ायदा हो जाता है। तो यही इसका मतलब होता है नौ कर 90 होवे। ठीक है, तो ये आज का आखिरी क्वेश्चन था। तो आप लोग हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिए और इसको ज़रूर से ज़रूर नोट डाउन कीजिए। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि इसका PDF description box में डाल दूं। ठीक है, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और आज की इस क्लास को, आज के सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं। बस आप लोग याद रखिए 21 अगस्त को आपकी परीक्षा होने वाली है, तो अच्छी तरह से रिवीजन करिए। ठीक है, तो चलिए आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो आप सबको कैसा लगा, वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को।